Hello students, I am Neha Tripathi once again with you and this is your GK session. Previous session में हमने किया था my daily routine. तो आज हम करेंगे, यह today's topic is action. सबसे पहले जानते हैं, what is the meaning of action? Action means काम, जो भी काम हमारे द्वारा किया जाता है, वो सभी action है. जिसमें हम अपनी body के different parts को use करके different action करते हैं, जैसे कि keeping, dancing, जो भी काम हमारे द्वारा किया जा रहा है. वो सभी हमारे action हैं, जैसे जब आप book को पढ़ते हैं, तो उसे हम कहते हैं reading, जब आप खेलते हैं, तो उसे कहा जाता है playing, उसमें आप खेल रहे हैं, अपने हाथ और पैरों का यूज कर रहे हैं, तो वो आपके द्वारा किया हुआ काम है प्लेइंग जब आप दोड़ते हैं रेस लगाते हैं तो उसे हम कहते हैं रनिंग उसमें भी आप एक काम कर रहे हैं आप भाग रहे हैं तो जो भी काम हम करते हैं जो भी एक्टिविटी हम कर रहे हैं जिसमें हम अपनी body को different parts को use कर रहे है वो सब action word कहलाते है actions कहलाते है हमारे जैसे देखिए आपको इस picture में दिख रहा है ये बच्चा कूद रहा है तो इसे हम कहेंगे skipping ये girl नाच रही है, dance कर रही है तो ये है dancing ये action है dancing ये girl flower को smell कर रही है गले मिल रही है, hug कर रही है एक दूसरे को तो ये है hugging और ये boy खेल रहा है तो ये है playing ये girl book read कर रही है तो ये action है reading ये girl दोड़ रही है, run कर रही है तो ये है running और ये boy अपने हातों पर खड़ा है तो ये है hand stand और देखिए ये बच्चा rest कर रहा है relax कर रहा है तो ये action है relaxing और ये है waving और ये girl skate कर रही है तो ये है skating और ये बच्चा जूल रहा है तो ये है swinging तो जो भी काम हमारे द्वारा किये जाते है जैसे आपकी ममा आपके लिए खाना बनाती है तो वो है cooking आप खाना खा रहे हो उसमें भी आप एक काम कर रहे हो खाना खा रहे हो जो भी action कर रहे हो जिसमें आप अपनी body के parts को use कर रहे हो वो है action word तो जैसे आप खाना खा रहे हो तो उसे हम कहेंगे eating जब आप दोरते हो तो वो है running अब बात करते हैं हमारी activity की I hope आपको समझा कर रहे हैं आपको इनी सभी action word को learn करना है कौन कौन से action word होते हैं eating, cooking, running running, dancing जब आप dance करते हैं तो हम कहते हैं कि dance कर रहे हैं आप उसमें भी कोई काम कर रहे हैं dance करना भी तो उसे हम कहेंगे dancing वो आपका action है जो आपके दोरा किया जा रहा है dancing, running reading, sleeping जिसमें आप सो रहे हो hugging playing ये सभी action word है देखते है activity look at the pictures and paste the sticker of correct action in each book box आपको यहाँ पर four boxes दिख रहे हैं आपको सही action को के sticker को उनको paste करना है देखिए first box में लिखा है studying तो studying means पढ़ना तो आपको उससे related correct action वाले sticker को paste करना है आपको पता है sticker आपकी book के last pages में available है तो देखिए ये बच्चा पढ़ रहा है तो ये क्या कर रहा है studying तो आपको इस sticker को यहाँ से remove करना है इस तरीके से और आपको studying वाले column में इस तरीके से paste करना है तो ये था हमारा studying वाला action second है running तो आपको running related action जिसमें running हो रही है आपको section को paste करना है के sticker को paste करना है देखिए देखिए ये boy रन कर रहा है भाग रहा है तो ये है हमारा running वाला action का sticker स्टिकर है आपको इस तरीके से पेस्ट करना है फोर्थ है skipping रस्ता कूदना को हम English में skipping कहते हैं तो देखिए अब उसके sticker को आपको इस तरीके से देखिए यहाँ पर एक girl है जो की skipping कर रही है आपको इस sticker को यहाँ से रिमूब करना है इसके लिए आपको आपको बड़ो की help ले सकते हैं और आपको इस sticker को skipping वाले box में paste करना है तो यह थी आपकी आज की activity page number 33 आपको इसी तरीके से सही कॉलम में सही action के sticker को paste करना है और उसकी pick मेरे साथ what's up पे share करनी है I hope आपको action word समझा गये हो जो भी कम हमारे द्वारा किये जाते हैं वो सभी हमारे action है और वो word action word है Bye Bye, we'll meet again Amen 26 seconds 27 seconds